नमस्कार दोस्तों, मैं संजय जैन एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में कि मंगल जो ग्रह है उसके पक्के घर जो होते हैं, है ना, मंगल का जो पक्का घर है, खाना नंबर एक है, तीन है, आठ है। इसके अलावा मंगल जिन घरों में उच्च का हो जाता है या नीच का होता है, उन घरों के बारे में चर्चा करेंगे कि मंगल की आ, कौन सा घर जो है वो मंगल के लिए मुकर्रर किया गया और क्यों उसको वहाँ जगह दी गई। अब मंगल ग्रह के जो खाने हैं वो स्पेशली खाना नंबर एक है, तीन है, आठ है और इसके अलावा खाना नंबर चार और खाना नंबर दस के बारे में आज बात करेंगे। अब खाना नंबर एक में मंगल को जो जगह दी गई है वो सूरज के साथ इसको आधिपत्य दिया गया। खाना नंबर एक में मंगल को खाना नंबर एक में जगह क्यों दी? क्योंकि साहस है। मंगल जो है वो इंसान का हौसला है, उसके कुछ कर गुजरने की ताकत है, कुछ तमन्ना है ज़िंदगी में। जो इंसान हिम्मत रखता है, जो इंसान कभी डोलता नहीं है, जो इंसान विपरीत परिस्थितियों में घबराता नहीं है, तो ऐसे साहस और हौसला जो प्लैनेट उसको प्रदान करता है वो मंगल देव होते हैं। इसलिए यहाँ मंगल की ज़मीन मानी गई है। फर्स्ट हाउस जो है मंगल की ज़मीन मानी गई है और यहाँ इसको मुकर्रर स्थान दिया है फर्स्ट हाउस को। और सूरज जो है, सूरज आत्मा का कारक है, रूह जो है वो सूरज है फर्स्ट हाउस में। और सूरज जो है आ, सभी प्लैनेट्स का बादशाह है, यानी राजा है। तो इसलिए खाना नंबर एक में सूरज को भी उतनी ही असर का मालिकाना हक दिया है। अब खाना नंबर एक को अगर समझने के lalkitab के असर से समझने की कोशिश करें तो खाना नंबर एक मंगल की ज़मीन है और सूरज का पक्का घर। तो सूरज आत्मा है, रोशनी करने वाला, रोशन करने वाला जो राजा है वो सूरज है और इसलिए खाना नंबर एक में सूरज का पक्का घर निश्चित किया गया। मंगल से हम क्या-क्या चीज़ें देखते हैं? मंगल से हम भाई को देखते हैं, मंगल से दोस्त को देखते हैं, ब्लड रिलेशन को देखते हैं, ब्लड को देखते हैं। इसके अलावा जिगर है, ज़मीन है, ये सारी चीज़ें मंगल से देखी जाती हैं। और कुट कुनबा जो है, कुनबा बृहस्पति से भी देखा जाता है, मंगल से भी देखा जाता है कि जितना अच्छा मंगल फेवरेबल होगा ना, उसका कुटुंब उतना अच्छा होगा, उसके परिवार में उतनी ज़्यादा बनती होगी। अब मंगल जो है, आग, अग्नि जो होती है वो भी मंगल है। इसके अलावा अग्नि, कौन से अग्नि? अग्नि के भी दो पार्ट माने गए। एक जो चूल्हे की अग्नि है जिस पे हम खाना पकाते हैं, चूल्हे की अग्नि को मंगल नेक की रोशनी माना गया। और जो शमशान की आग है जिसको एट्थ हाउस से देखते हैं वो मंगल बद की मानी गई है। मंगल बद की रोशनी जो अग्नि है वो दो प्रकार की अग्नि है। मंगल के जो पार्ट हैं वो दो पार्टों के बारे में हमेशा हम जिक्र करते हैं कि मंगल नेक और मंगल बद। मंगल नेक की वो अग्नि है जो चूल्हे की है और जिस पे भोजन बनता है, सुपाच्य भोजन बनता है, जिस पे हम भोजन करते हैं। और एक अग्नि वो है जो डेस्ट्रॉयर है, जो इंसान को नष्ट करने के काम आती है, वो मंगलबद्ध की श्रेणी में ली गई। मंगल नेक जो है वो खुशियाँ हैं, मंगल नेक हमारी खुशियाँ हैं। कोई भी ओकेजन हम सेलिब्रेट करते हैं तो उसमें हम मंगल नेक को लेते हैं। और मंगल बद जो है वो आ, गम है, उदासी है। इसीलिए कहते हैं कि जब भी मंगल बद हो तो ऐसे समय में खुशियाँ ज़्यादा सेलिब्रेट करने के बाद एक मोमेंट ऐसा आता है कुछ दिनों के बाद में कि तब एक ख़राब न्यूज़ सुनने को मिलती है, है ना। और का कई बार ये ख़राब न्यूज़ बहुत अनिष्टकारी होती है। इसलिए मंगलबद्ध में बहुत सी चीज़ों की प्रिकॉशन। तो खाना नंबर एक के बारे में हमने समझा। अब खाना नंबर तीन जो है, खाना नंबर तीन बुध की राशि mangal ka pakka ghar. अब यहाँ पे lalkitab कहती है कि इस घर का रंग है खूनी, यानी इस घर का रंग है खूनी, असर भी खूनी होता। यानी मंगल का जो रंग माना गया है वो ब्लड के आकार का है, ब्लड की तरह का माना गया है। आ, जो हमारा ब्लड का कलर होता है लाल कलर, उसी तरह मंगल का कलर लाल है। और लाल कलर भी दो तरह के हैं, जैसा मंगल के भी दो पार्ट हैं तो लाल कलर भी दो तरह के। एक तो बिल्कुल सोबर लाल है, जो बिल्कुल प्लेन लाल है, जिसमें कोई तड़क भड़क नहीं है, ऐसा बिल्कुल सोबर लाल, प्लेन लाल जो है वो मंगल नेक का। और इसके अलावा जो चमकीला लाल होता है जिसमें तड़क भड़क होती है वो मंगलबद्ध के दायरे में आता है, मंगलबद्ध का कलर है वो। तीसरे भाव को कभी भी अच्छा नहीं माना जाता। थर्ड हाउस जो है ना वो राह रवानगी, इस दुनिया से कूच करने का वक्त, इस दुनिया से जाने का वक्त, लंबी बीमारियों का घर है। तो थर्ड हाउस कभी भी ज़्यादा बेनिफिशियल रहता नहीं है। तो इस घर से ये चीज़ें देखी जाती हैं कि दुनिया से जाने का वक्त यहाँ से निकाला, यहाँ से भी निकाला जाता है ना। और इसके अलावा राह रवानगी मैंने बता दी, मंगल को यहाँ बहैसियत हिम्मत के मालिक होने की वजह से इस घर का ये पक्का घर मंगल का इसलिए बोला गया। थर्ड हाउस में इंसान को ज़िंदगी से संघर्ष करने की ताकत होनी चाहिए। क्या इंसान क्या कई बार उसको ऐसी बीमारियां हो जाती हैं, कई बार वो उसका जीवन के साथ संघर्ष हो जाता है, तो उस समय में मंगल ही एक ऐसी ताकत है जो इंसान को जीने की प्रेरणा देती, हौसला देती। इसलिए थर्ड हाउस भी मंगल का मुकर्रर किया गया। अब इसके अलावा खाना नंबर चार, यहाँ मंगल जो है नीच के होते हैं।
lalkitab यहाँ मंगल को नीच असर का मानती है, इसलिए यहाँ मंगलबद्ध बना देता है। यहाँ मंगल बैठा होने से मंगलबद्ध बन जाता है। अगर मंगलबद्ध किसी वजह से टूट ना रहा। खाना नंबर चार, चंद्रमा का पक्का घर। अब चंद्रमा lalkitab जो है चंद्रमा को माँ मानती है, और चंद्रमा फोर्थ हाउस जो है वो फोर्थ हाउस बहता हुआ पानी, चंद्रमा का पक्का घर, मालिक प्लेनेट भी वही है और चंद्रमा का पक्का घर है। यहाँ जब मंगल होगा, चंद्रमा ठंडक है और मंगल जो है वो आग है, मंगल आग है। अब पानी में आग लगी होगी, पानी में आग लगी होने का मतलब ये है कि जितना चंद्रमा शीतल है, ठंडक ठंडक प्रदान करता है, उतना ही मंगल जो है उसकी जो प्रवृत्ति है वो अग्नि स्वरूप प्रवृत्ति है। तो किसी भी चीज़ को जला देना है ना, तो यहाँ इसलिए बोला गया है कि मंगल फोर्थ हाउस में चंद्रमा की पोजीशन खराब कर देता है कि चंद्रमा अब क्या हमारी नकद मोह माया, नकद धन जो है, लिक्विडिटी जो है, तो वो सारा चंद्रमा से देखते हैं, माँ के सुख जो चंद्रमा। तो मंगल जब भी बैठा होगा यहाँ पे मंगलबद्ध की कंडीशन होगी, चंद्रमा अगर किसी वजह से काट ना रहा होगा, अगर काट भी रहा है, चंद्रमा तीन में बैठ के मंगल चार के असर को काट भी रहा है, तो भी मंगलबद्ध यहाँ कंसीडर होगा, पूर्ण रूप से नहीं काट पाएगा वो, क्योंकि चंद्र की भली प्लेसमेंट तीन में होने से, उसके घर में होने से मंगलबद्ध का प्रभाव काफ़ी हद तक कम हो जाता है, लेकिन फिर भी मंगलबद्ध का असर रहता है, क्योंकि चार में मंगल जो है भयंकर बद्ध बोला गया है, चार और आठ में। तो यहाँ पानी में आग लगी होगी, जैसा मैंने बताया था, यहाँ मंगलबद्ध जो है चंद्रमा की चीज़ों को जला देता। तो ये फोर्थ हाउस है। यहाँ ये बताने का मेरा ये तात्पर्य था कि मंगल के जो घर है ना, वो फर्स्ट हाउस है, थर्ड हाउस है, एट्थ हाउस है, चार में नीच का होता है और दस में उच्च का होता है। अब खाना नंबर आठ में मंगल का घर, खाना नंबर आठ जो देखते हैं ना हम, वो मंगल और शनि दोनों से देखते हैं। शनि का हेडक्वार्टर है, मंगल बद्ध हो जाता है, यहाँ अकेला बैठा हुआ मंगल यहाँ बद्ध हो जाता है। यहाँ स्वामी ग्रह, जैसा मैंने बताया कि मालिक प्लेनेट मंगल है। अब आठ में बैठा मंगल बहुत खराब परिणाम देता है। अब कैसे खराब परिणाम देता है, जैसे मंगल के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम हो जाए, ब्लड रिगार्डिंग इशू हो जाए, ब्लड कैंसर की सिचुएशन हो जाए, अकस्मात दुर्घटना हो जाए, पाइल्स जैसी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, ये सारी। और मंगल क्या है, अचानक हाथ से देता, अचानक तोड़ फोड़ करता है, तो आपको संभलने का बिल्कुल मौका नहीं मिलता। मंगलबद्ध में इंसान को भनक तक नहीं लगती और ऐसे समय में वो अचानक रास्ते पे आ जाता। मंगलबद्ध जो है खूनी जद्दी जायदाद जो होती है उसमें भाइयों भाइयों की लड़ाई करवा देता, मारकाट करवा देता। तो मंगलबद्ध आठ में अमूमन अच्छा असर देगा नहीं। वर्षफल में भी अगर प्लेसमेंट इसकी आठ में बैठा है और मंदा हो गया है ना, सोया रह गया तो कोई बात नहीं, आ, सोया रह गया तब कोई बात नहीं, लेकिन अगर जगा हुआ है और मैलेफिक है वर्षफल में तो उसका उपचार कर लेना चाहिए, अदरवाइज ये आठ का मंगल कहीं का नहीं छोड़ता। तो ये चीज़ है। अब यहाँ भी एक चीज़ है, लेकिन ये असर ज़रूर चंद्रमा से होगा। अंतिम फैसला जो है ना वो चंद्रमा करता है, क्योंकि उम्र का मालिक है। चंद्रमा की पोजीशन क्या है कि मंगल आठ क्या है, कई बार ज़िंदगी और मौत के बीच में संघर्ष ला के खड़ा कर देता है ना। तो ये वाकया तो मंगलबद्ध क्या है, मंगलबद्ध और राहु कोई बहुत ज़्यादा अलग नहीं है, इनका जो संबंध है लगभग लगभग सेम फीचर से ये काम करते हैं। और इसका जो अंतिम फैसला है चंद्र ज़रूर मुकर्रर करता है, लेकिन मंगलबद्ध जब अपनी बदी पे आया है तब तक, और अगर पूर्ण रूप से मंगलबद्ध हो जाए, पूर्ण रूप से रेयर केस में मिलता है बहुत, लेकिन कहीं कहीं ऐसे केसेस होते हैं कि कहीं फिफ्टी परसेंट प्रभाव में होगा, कहीं ट्वेंटी परसेंट प्रभाव में होगा। तो जिस प्रतिशत का लेवल उसका है, मंगलबद्ध का जितना प्रभाव है ना, हो सकता है शनि चंद्र भी इकट्ठे, जैसे मैंने एक एग्जांपल में आपको बताया था कि शनि चंद्र इकट्ठे हों और उसके बाद में शुक्र शनि हो रहे हों, तो उस समय ये चीज़ें हैं कि मंगलबद्ध के जो हालात हैं वो काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं ना मंगलबद्ध के। लेकिन फिर भी मंगलबद्ध को जब कोई सपोर्ट ना मिल रही हो, कोई चंद्रमा या बृहस्पति उसको काट ना रहा हो, तो उस समय मंगल आठ के समय में काफ़ी दिक्कतें फेस करनी पड़ती हैं उसको। अब मंगल खाना नंबर दस में, खाना नंबर दस में इसको कर्म स्थान, खाना नंबर दस जो है कर्म स्थान है, प्रोफेशन है, खाना नंबर आ, हमारे जॉब का कारक है। तो यहाँ पे मंगल उच्च बोला क्योंकि इंसान को कार्य क्षेत्र में संभालने वाला, कार्य क्षेत्र के रिगार्डिंग काम करवाने वाला, उसमें हिम्मत देने वाला, स्ट्रगल करने में हिम्मत देने वाला, तो ये हिम्मत की बेहद ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। और काम का प्रेशर हैंडल करना वो भी एक तरह की हिम्मत है। तो खाना नंबर दस को संभालने के लिए मंगल को, ये मंगल से बेस्ट प्लेनेट यहाँ हो नहीं सकता, क्योंकि साहस में इसका मुकाबला कोई दूसरा प्लेनेट कर नहीं सकता। आ, तो इसलिए यहाँ मंगल को उच्च का स्थान दिया। तो ये कुछ चीज़ें थी first house, third house, eighth house, fourth और टेंथ हाउस मंगल के बारे में, जो मुझे लगा आपको बतानी बेहद ज़्यादा ज़रूरी थी। आशा है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।